Hello students, we are going to continue trigonometry chapter. Special type of question करने वाले हैं आज, जब आपको a plus B plus C pi दिया होगा। ये स्पेशल केस है, याद रखना है। पाई मतलब 180 डिग्री, राइट। तो a plus B plus C अगर 180 डिग्री या फिर पाई दिया हो तो प्रूव करो sine two A plus sine two B plus sine two C is equal to four sine A sine B sine C. तो देखते हैं इस तरह के क्वेश्चंस अगर आ जाएं तो उन्हें कैसे करना है। बड़े ध्यान से देखिएगा जी। एल एच एस ले रहे हैं left hand side. Left hand side में ये पेयर देखो आप, sine two A plus sine two B, actually sine C plus sine D वाला फॉर्मूला लग जाएगा। Sine C plus sine D ये किसके इक्वल होता है जी, two sine C plus D by two cos C minus D upon two, और लास्ट में plus sine two C as it is चलने दीजिए, राइट। तो अब देखते हैं क्या बनता है ये टू साइन, अब ऊपर ना यहाँ पर टू कॉमन निकाल के इस टू से कट जाएगा, we will be left with only A plus B. Same यहाँ पर कोस ए माइनस बी बचेगा और साथ में क्या है साइन टू सी। ओके, और एक काम करते हैं, ये जो साइन टू सी है हमारे पास, इस साइन टू सी को हम यहीं पर ही लिख देते हैं, नेक्स्ट स्टेप पे जाने की बजाय क्या लिख देते हैं, फॉर्मूला लगा देते हैं टू साइन सी कॉस सी। ठीक है जी, तो ये स्प्लिट कर दिया हमने। अब देखिए टू साइन, ये जो ए प्लस बी है, यहाँ पर देखो ए प्लस बी की वैल्यू क्या होगी, सी राइट साइड में चला जाएगा, पाई माइनस सी होगी, यानी कि ए प्लस बी की जगह पर पाई माइनस सी लिखा जा सकता है। तो हम इस ए प्लस बी की जगह पर पाई माइनस सी लिख रहे हैं जी, कोस के साथ A minus B plus two sine C cos C. अगर फॉर्मूले याद हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर कोई दिक्कत नहीं आती। साइन 180 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के। तो देखो हर जगह पर कोई ना कोई फॉर्मूला लगेगा, फॉर्मूला याद रखना है। Cos A minus B plus two sine C cos C. आगे चलते जाओ, रास्ते अपने आप नजर आते जाएंगे। अब यहां से देखो टू साइन सी कॉमन आ रहा है, कॉमन निकाल लेते हैं। क्या बचा हमारे पास, cos A minus B plus cos C. ठीक है, अब कोस सी का क्या करें देखते हैं।
Cos A minus B plus cos C की वैल्यू यहाँ से क्या निकलेगी, देखो वहाँ से ही फिल कर रहे हैं, पाई माइनस, ये ए प्लस बी दोनों ही उधर चले जाएँगे ना, ये मैं इसके ऊपर बार लगा रहा हूँ, ये ध्यान रखना है। या तो मुझे ए और बी दोनों ही माइनस के लिखने पड़ेंगे इसके हिसाब से, अगर मैं ए प्लस बी को इकट्ठा टर्म मान के लिखना चाहता हूँ तो उसके ऊपर बार लगा दीजिए, यानी कि ब्रैकेट लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसका मतलब ए प्लस बी इकट्ठा है। ठीक है, आगे देखते हैं। Two sine C as it is, cos A minus B. अब कोस 180 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, माइनस कोस थीटा के, यानी कि यहाँ पर आएगा minus cos A plus B. अब cos A minus B minus cos A plus B, A B फॉर्मूले का फोर्थ फॉर्मूला बनता था, क्या था, cos A minus B minus cos A plus B, ये किसके इक्वल होता है जी, two sine A sine B के, two sine A sine B. Direct formula किया हुआ ये वाला हमने, two sine A sine B. Finally two को टू से मल्टीप्लाई किया four, sine A sine B sine C, right side. यही हमें प्रूव करना था। तो देखो मुश्किल नहीं है, स्टेप बाय स्टेप चलोगे तो हर तरह के क्वेश्चंस आप कर पाओगे। चलिए इसी तरह का एक क्वेश्चन और करते हैं। चलिए ये क्वेश्चन देखते हैं। इसमें भी A plus B plus C pi दे रखा है, लेकिन अब साइन की बजाय कोस की टर्म्स हैं जिसे हमने प्रूव करना है। चलिए देखते हैं किस तरह से करेंगे। मेथड सेम रहेगा। फर्स्ट टू टर्म्स देखो, cos C plus cos D formula बन रहा है। अब cos C plus cos D क्या होता है, बस फॉर्मूला याद रखने हैं। Two cos A plus B by two, और इसमें कोस ही होता है, two cos A plus B by two cos A minus B. अब ए नहीं लिखना, ए तो एंगल था ना, उसकी जगह पर टू ए टू बी है तो वही यूज़ करेंगे। और लास्ट में जो कोस टू सी है, अब साइन टू सी का फॉर्मूला लगाया था तो वो तो सीधा लग गया था two sine C cos C. Cos two theta का आपने किया हुआ two cos square theta minus one, तो इसकी जगह पर two cos square C minus one, यानी इसका फॉर्मूला यहाँ पर बना क्या हमारे पास, two cos A plus B cos A minus B, two cut जाएँगे, लास्ट में two cos square C minus one. मेरे को ना ये माइनस वन नजर आ गया कि जो प्रूव करना है माइनस वन तो बन गया, बाकी जो कुछ है वो इनसे बनेगा। देखते हैं अब बिल्कुल सेम स्टेप्स, अब मुझे बताने की भी ज़रूरत नहीं है। ए प्लस बी की जगह पर पाई माइनस सी, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में लिखा था, cos A minus B और साथ में है two cos square C minus one. ठीक है जी। अब क्या करते हैं, ये देखो ये कोस 180 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, माइनस कोस थीटा के इक्वल होता है, तो ये बनेगा माइनस टू कॉस सी और ये कोस ए माइनस बी एक बार रखो as it is plus two cos square C minus one. अब एक काम करते हैं, हमें माइनस वन आगे चाहिए ना, ये माइनस वन उठा के पहले लिख लेते हैं। एक टर्म ये एक ये, इन दोनों में से minus two cos C common निकाल लेते हैं। यहाँ तो बचेगा सिर्फ कोस ए माइनस बी, क्योंकि हमने माइनस बाहर निकाला है ना, तो ये प्लस वाली टर्म अब नेगेटिव हो जाएगी और यहाँ पर आएगा सिर्फ कोस सी, क्योंकि बाकी तो बाहर निकल चुका है। आगे देखते हैं, cos A minus B minus, वैसे ही अब सी की जगह पर फिर से लिखिए pi minus A plus B के ऊपर बार लगा के लिख रहे हैं, जिसका मतलब है कि ए प्लस बी इकट्ठा है। क्या बनेगा, minus one minus two cos C cos A minus B, ये कोस 180 माइनस थीटा क्या होता है, माइनस कोस थीटा, तो बाहर माइनस तो पहले ही है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, कोस ए प्लस बी। हाँ जी, यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, राइट। अब अगर आप इसको सीधा ही कर दोगे ना कि कोस ए माइनस बी, उसमें था माइनस, जो अपने पहले फॉर्मूला किया था ना उसमें बीच में माइनस था, जबकि यहाँ पर माइनस नहीं है। मेन चीज़ ये देखने वाली है कि यहाँ पे प्लस है बीच में, तो वो फॉर्मूला नहीं लगेगा जो पिछले क्वेश्चन में लगाया था। तो यहाँ पर क्या करेंगे फिर, और ख़ास बात क्या है, मुझे आंसर में चाहिए ही कोस, तो कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि कोस में ही रहे। तो बेटा cos C plus cos D का फॉर्मूला लगाइए। Cos C plus cos D किसके इक्वल होता है, two cos C plus D by two. ये देखो इकट्ठा फॉर्मूला लगा दिया cos C plus cos D का। साथ में क्या होता है, कोस सी माइनस, अब डी लिखना है ना तो ए प्लस बी ब्रैकेट में आएगा। ए प्लस बी मैं ब्रैकेट में नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन फिर दोनों साइन चेंज करने पड़ेंगे, दोनों के साइन चेंज कर दिए, नीचे टू। तो जी ये फॉर्मूला लगा दिया हमने। आगे देखते हैं इसी क्वेश्चन को आगे कंटिन्यू कैसे करना है, ध्यान से देखते जाइएगा, मुश्किल नहीं है। स्टेप्स देखें आपने पिछले क्वेश्चन में भी और इस क्वेश्चन में भी, ऑलमोस्ट स्टेप्स सेम है, बस एंड में आके थोड़ा सा चेंज हुआ। देखते हैं, और वो भी मुझे आइडिया हो गया क्योंकि उसका आंसर तो साइन में आ रहा था पिछली बार, अब तो कोस में ही लेके आना है। तो देखते हैं आगे क्या बन रहा है। यहाँ पर बी से बी कट रहा है, बी से बी कट रहा है, A plus A two A, two A by two, two से टू भी कट जाएगा तो सिर्फ ए बचेगा। चलिए ए लिख लेते हैं, कोस ए। यहाँ पर ए से ए कट रहा है, माइनस बी माइनस बी मतलब माइनस टू बी, टू से टू काट देते हैं और बचेगा क्या, कोस ऑफ माइनस बी। ठीक है, इतनी इतनी चीज़ रख लेते हैं। अब हमें ये पता है जी कोस माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, कोस थीटा के। फोर्थ क्वाड्रेंट में है, ये कंसेप्ट पड़ा हुआ है। Minus one minus two cos C, two cos A, तो कोस माइनस बी की जगह पर हम कोस बी लिख देंगे और फाइनली क्या बनेगा, माइनस वन माइनस टू को टू से करेंगे four, cos A cos B cos C which is equal to right side. आपको यही तो प्रूव करना था। तो आज हमने नया मेथड किया, जब a plus B plus C क्या दिया हो, पाई दिया हो। तो मैं इसी का एक क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूँ एज ए होमवर्क असाइनमेंट। आप ये क्वेश्चन जरूर करिएगा कि अगर हमारे पास a plus B plus C pi दिया हो, प्रूव करिए। थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन हाथ से जरूर करिएगा। Sine A plus sine B minus sine C. अब इसमें थोड़ा सा चेंज है, मैं हिंट दे दूंगा अभी आपको, लेकिन करिएगा आप। Four sine A by two sine B by two cos C by two, हमें ये प्रूव करना है जी। इसका हिंट दे देता हूँ आपको। सबसे पहले तो ये sine C plus sine D का फॉर्मूला लगेगा, बिल्कुल सेम मेथड से, थोड़ा सा चेंज आएगा क्योंकि इसमें अब टू नहीं है ना, उसमें टू से टू कट जाता था तो वहाँ पाई यूज़ होता था, यहाँ पाई यूज़ नहीं होगा, पाई बाई टू पिक्चर में आ जाएगा, बाकी सब मेथड सेम रहेगा। आप इसकी प्रैक्टिस करके देखिए, ट्राई करके देखिएगा, जरूर हो जाएगा question, right. God bless you all. कल हम आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you.